दोस्तों, आज के वीडियो में हम बताएंगे मोबाइल को टीवी से कैसे कनेक्ट करते हैं या मोबाइल की स्क्रीन को टीवी में कैसे देख सकते हैं सिर्फ दो मिनट में। तो वीडियो को अंत तक पूरा कंप्लीट देखिए। वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे एक एप्लीकेशन के माध्यम से, जिससे आप अपने मोबाइल को टीवी से कनेक्ट करके देख सकते हैं, कोई भी मूवी या गेम खेल सकते हैं आसानी से। तो यहाँ पर सीधे सबसे पहले चलना होगा आपको टीवी की स्क्रीन पर। बट टीवी की स्क्रीन पर जाने से पहले चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और पास में शो हो रहे बेल आइकन पर भी प्रेस कर देना, ताकि जब मैं कोई ऐसे ही यूजफुल वीडियो लाऊं उसका भी नोटिफिकेशन मिलता रहे सबसे पहले आपको। तो यहाँ पर सीधे हम चलते हैं टीवी की स्क्रीन पर। तो यहाँ पर टीवी की स्क्रीन पर जाने के बाद थोड़ा पेज को जूम करते हैं या स्क्रीन को जूम करते हैं। तो यहाँ पर आपको स्क्रीन को जूम करने के बाद आपको टीवी के रिमोट पर एक की होगा या बटन होगा जिसमें लिखा होगा इनपुट सोर्स या इनपुट ही लिखा होगा, तो आपको उसमें सीधा प्रेस करना है और प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर एवी का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। नहीं तो आपको मीडिया वन जो दिख रहा है या मीडिया टू दिख रहा होगा, यदि आपको यूएसबी केबल से कनेक्ट करना होगा तो आपको मीडिया वन मीडिया टू पर क्लिक करना होगा। बट मेरे में सिर्फ मीडिया वन है तो यहाँ पर मैं सीधा एवी पर क्लिक करूँगा क्योंकि मुझे यहाँ पर वायरलेस डिस्प्ले कनेक्ट करना है। तो जी हाँ, टीवी में आपको एनी कास्ट लगा होना चाहिए, यदि नहीं लगा है तो आप उसे भी परचेज कर लीजिए, तभी आपका कनेक्ट हो पाएगा। तो जी हाँ, मैं हर वीडियो में ये नहीं बताता था कि एनी कास्ट लगाना पड़ेगा, बट यहाँ पर मैं बता देता हूँ। एनी कास्ट जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा यही है, सात सौ के आसपास आता है इसका रेट है। इसको आपको टीवी में पेन ड्राइव की जगह यही लगाना होगा। तो जी हाँ, यहाँ पर अब सीधा हम चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और वहाँ पर आपको बताते हैं आपको कैसे कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर सीधे सबसे पहले चलना होगा प्ले स्टोर पर और वहाँ पर एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो यहाँ पर स्क्रीन मिररिंग टाइप करना होगा। तो जैसे ही आप टाइप कर देंगे स्क्रीन मिररिंग, सो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारी एप्लीकेशन आ जाएंगी, बट आपको स्क्रॉल करके नीचे आना होगा और थोड़ा नीचे आना होगा। तो नीचे आने के बाद यहाँ पर एक एप्लीकेशन दिखाई दे जाएगा, देख सकते हैं screen mirroring for all TV. तो जी हाँ, यहाँ पर सुपर जीटी मो है, तो यानी आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो, तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी आपको दो एम बी की एप्लीकेशन है, तो यहाँ पर इंस्टॉल कर लेना होगा। तो यहाँ पर हम फट से इंस्टॉल कर लेते हैं। सो एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद सीधा ओपन करते हैं। तो एप्लीकेशन में दो सिस्टम है, तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले आपको लेट स्टार्ट पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर आपको अपनी कंपनी का टीवी सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर हमारा टीवी है ओनिडा का, तो हम ओनिडा पर क्लिक करते हैं। उसके बाद सो यहाँ पर दो मोड है, तो हम यहाँ पर दोनों मोड पर क्लिक करके दिखाएंगे, एक बार इस पे एक बार इस पे। तो यहाँ पर सबसे पहले ऑटो मोड पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। तो नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर चार ऑप्शन है, देख सकते हैं स्कैनिंग फॉर टीवीएस, उसके बाद डिटेक्टिंग मॉडल, उसके बाद इंस्टॉलिंग ड्राइवर्स, उसके बाद कनेक्टिंग। तो यहाँ पर जैसे ही चारों ऑप्शन हो जाएगा टिक, आपको फिर से ओके पर क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ्री में सुविधा दे रही है, तो यहाँ पर एप्लीकेशन में ऐड तो आएगा ही। तो यहाँ पर वीडियो ऐड है तो वीडियो ऐड को आपको कट कर देना है। तो यहाँ पर हम कट कर देते हैं। अब आपको यहाँ पर लेट स्टार्ट पर क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर रेटिंग के लिए बोल रहा है तो इसको आपको कैंसिल कर देना होगा। तो फिर से आपको स्टार्ट पर क्लिक कर देना होगा। तो फिर से ऐड लेगा, तो फिर से आपको इसको पुश करके हटा देना है। सो यहाँ पर टाइम अप स्टार्ट हो चुका है। जैसे ही टाइम समाप्त होगा तो यहाँ पर आपका टीवी मोबाइल से कनेक्ट हो जाएगा, बट मुझे कनेक्ट नहीं करना है। तो यहाँ पर मैंने कनेक्ट नहीं की है। तो यहाँ पर आप सेकंड मोड से चलते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कट करता हूँ, यहाँ पर मैनुअल मोड पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर मैनुअल मोड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। फिर से वही ऑटोमेटिक चारों ऑप्शन सेलेक्ट करेगा और उसके बाद हमारा टीवी ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा। अभी हम लाइव प्रूफ के साथ यानी लाइव डेमो के साथ दिखाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा बता रहा है, फिर से ओके कीजिए। तो यहाँ पर फिर से ऐड आएगा, तो यहाँ पर हम ऐड को फिर से कट कर देते हैं। फिर से यहाँ पर स्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा तो फिर से स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर फिर से ऐड आएगा, तो यहाँ पर फिर से हम इसको स्किप कर देते हैं। तो ऐड सिर्फ पाँच सेकंड का रहता है। तो यहाँ पर वीडियो ऐड है, तो यहाँ से देखिए जैसे ही टाइम अप ख़त्म होगा वैसे ही आपका टीवी मोबाइल से कनेक्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर सिर्फ चार सेकंड बचा है, तो यहाँ पर देख सकते हैं तो हमारा यहाँ पर टीवी मोबाइल से कनेक्ट चुका है। तो यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर देख सकते हैं जो भी मैं कर रहा हूँ टीवी में भी दिखाई दे रहा है और मोबाइल में भी दिखाई दे रहा होगा। तो आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर, तो यहाँ पर टीवी मोबाइल में भी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए हम क्रोम ब्राउज़र ओपन करते हैं तो यहाँ पर टीवी में भी ओपन हो रहा है और मोबाइल में भी ओपन हो रहा है। तो यहाँ पर जो भी मैं यहाँ पर टाइप करूँगा तो यहाँ पर दो होगा। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए हम आईपीएल की वेबसाइट ओपन करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आईपीएल की वेबसाइट भी उसमें भी ओपन हो रही है और यहाँ पर मोबाइल में भी ओपन हो रही है। सो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और वीडियो लेकर के। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो से संबंधित कोई समस्या हो तो आप कमेंट में ज़रूर पूछना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा।